तो आज इंडिया और इंग्लैंड के बीच टेस्ट मैच का पहला दिन था। टॉस जीतकर इंग्लैंड के कप्तान बेन स्टोक्स ने पहले बैटिंग का फैसला किया। टीम को बेन डकेट और जैक क्रॉली ने शानदार शुरुआत दिलाई। 35 रन बनाकर खेल रहे बेन डकेट को अश्विन ने आउट कर दिया। उसके बाद ओली पोप जडेजा का शिकार बने और उसके बाद जैक क्रॉली भी अश्विन के हाथों आउट हो गए। इंग्लैंड का स्कोर 60 रन पर तीन विकेट आ गया। उसके बाद जो रूट और जॉनी बेयरस्टो ने पारी को संभाला, लेकिन सैंतीस रन बनाकर अक्षर पटेल के हाथों जॉनी बेयरस्टो आउट हो गए। उसके बाद जो रूट भी उनतीस रन बनाकर जडेजा का शिकार बने। एक समय इंग्लैंड का स्कोर एक सौ तिरानवे रन पर आठ विकेट था, लेकिन बेन स्टोक्स ने शानदार बल्लेबाजी की। उन्होंने सत्तर रन बनाए, लेकिन सत्तर रन बनाकर बुमराह के हाथों बोल्ड हो गए और इंग्लैंड की टीम 246 पर ढेर हो गई। इंग्लैंड को 246 पर ऑल आउट करने के बाद टीम इंडिया ने बल्लेबाजी चालू करी। रोहित शर्मा और यशस्वी जायसवाल ने शानदार शॉट्स लगाए, लेकिन 24 रन बनाकर रोहित शर्मा आउट हो गए। लेकिन यशस्वी जायसवाल नोट आउट छिहत्तर रन बनाकर खेल रहे हैं और शुभमन गिल नोट आउट चौदह रन बनाकर खेल रहे हैं और टीम इंडिया का स्कोर एक सौ उन्नीस पर एक है।